स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हमने जटिल ऊतक के बारे में अध्ययन किया था। जटिल ऊतक ऐसा ऊतक जिसके अभी अभी घटक जो होते हैं वो संरचना और आकृति में आवश्यक नहीं क्या है, एक जैसे हों, वो संरचना और आकृति में अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन वो सभी मिलके क्या है, एक ही फ़ंक्शन को परफॉर्म करेंगे। ऐसा ऊतक क्या कहलाता है, जटिल ऊतक कहलाता है। तो जटिल ऊतक में हमने क्या है, पहला जो इसका भाग था वो पढ़ा जाइलम। जाइलम मैं थोड़ा सा प्रीवियस लेक्चर को आपको रिवाइज करा देता हूँ। जाइलम जल का संवहन करने वाला ऊतक होता है। चार भाग पढ़े थे हमने उसके, क्या है, जाइलम, ट्रैकिस, बेसल, पेरेन्काइमा और फाइबर। चारों भागों में से क्या है, तीन भाग मृत थे, केवल पेरेन्काइमा वाला भाग क्या था, जीवित। और जाइलम का जो मेन फ़ंक्शन होता है वो क्या होता है, जल एवं खनिज पदार्थों का क्या है, जड़ से और वायवीय भागों में स्थानांतरित करना। अब हम पढ़ेंगे Phloem के बारे में। Phloem ये भी एक जटिल ऊतक है, ये भी चार घटकों से मिलकर बना होता है। पहला सीव एलिमेंट्स, चालनी तत्व, दूसरा कंपेनियन सेल, सहायक कोशिका या सहायक कोशिका भी बोलते हैं, तीसरा पेरेन्काइमा और चौथा Phloem फाइबर्स। जो सीव एलिमेंट्स होते हैं इसको सीव सेल्स और सीव ट्यूब्स, इनको सम्मिलित किया गया है। तो ये चार घटक हुए, सीव एलिमेंट्स, चालनी तत्व जिसमें चालनी कोशिका एवं चालनी नलिकाएं, कंपेनियन कोशिका, सहायक कोशिका कहते हैं इनको, पेरेन्काइमा और फाइबर्स। तो आपको पता है जो Phloem होता है इसका मुख्य कार्य होता है कार्बनिक खाद्य पदार्थों का संवहन करना। जो कार्बनिक खाद्य पदार्थ अर्थात इसके जो भोज्य पदार्थ हैं जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा पादप के हरे एवं वायवीय भागों में इनका क्या होता है, निर्माण होता है, वो जो पदार्थ है उनका ट्रांसपोर्टेशन कौन करता है, Phloem करता है पादप के सभी भागों में। फिर बात आई जाइलम की भांति Phloem भी क्या है, चार प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, जो मैंने आपको बोर्ड पे लिख रखी है, चारों कोशिकाएँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सीव ट्यूब्स की, चालनी नलिकाओं की।
देखो इस तरीके की क्या है संरचना होती है, इसके बीच में ये सीव प्लेट है, चालनी पट्टिका है। तो जो चालनी नलिकाएं होती हैं ये चालनी कोशिकाओं से एक के ऊपर एक क्रम में लगने से क्या है, इनका निर्माण होता है। इन कोशिकाओं की जो अनुप्रस्थ कोशिका भित्तियाँ होती हैं उन स्थानों पर क्या है, चालनी पट्टिकाएं होती है, सी प्लेट्स होते हैं, उनका निर्माण होता है। अनुप्रस्थ कोशिका भित्तियों के घुलने से क्या है, चालनी नलिका का निर्माण होता है। चालनी नलिका की जो कोशिकाएं लंबी, चौड़ी, पतली भित्ति की कोमल व सजीव होती है एवं इनमें चालनी पट्टिकाएं क्या है, तिरछी होती हैं। परिपक्व चालनी जो नलिका होती है उसमें क्या है, केंद्रक का अभाव होता है। देखिए इसमें कहीं भी केंद्रक मैंने नहीं दिखाया, कोशिका द्रव्य होता है तो केंद्रक इसमें एब्सेंट होगा मैच्योर सीव ट्यूब में। तो इसकी तुलना क्या है, हम मैमल्स की मैमेलियन आरबीसी है उससे भी करते हैं, क्योंकि मैमेलियन आरबीसी जो मैच्योर होती है उसमें भी क्या है, न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। तो परिपक्व जो चालनी नलिका होती है उसमें केंद्रक अनुपस्थित होता है। केंद्रीय भाग में बड़ी रिक्तिका तथा इसके चारों ओर कोशिका द्रव्य पाया जाता है। परिपक्व अवस्था में इनकी कार्य की जो फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी है उसको सहकोशिका या कंपेनियन जो सेल है वो कंट्रोल करती है। कोशिका द्रव्य छिद्रित चालनी पट्ट से होकर एक से दूसरी कोशिका में आता जाता रहता है। इसी प्रकार जो घुला हुआ तरल खाद्य पदार्थ होता है उसका अन्वयन का अनुप्रस्थ संवहन होता है। शरद ऋतु में क्या होता है बच्चों, तो ये चालनी पट्टिकाएं इन पर कैलोज नामक कार्बोहाइड्रेट जम जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, कैलोज प्लग। इस जगह पर कैलोज का डिपोजिशन हो जाता है, जो क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, जिससे क्या है, ये छिद्र होते हैं ये नैरो हो जाते हैं और जो संवहन है वो क्या है, कम हो जाता है, या ये कह दो चालनी नलिकाएं निष्क्रिय हो जाती हैं। कैलोज का संश्लेषण एवं विघटन करने वाले एंजाइम हैं वो चालनी कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य में ही उपस्थित होते हैं। बसंत ऋतु में जो कैलोज है इसका विघटन हो जाता है तथा चालनी छिद्र खुल जाते हैं, जिससे चालनी नलिकाएं वापस से एक्टिव हो जाती हैं। जिन चालनी नलिकाओं में स्थायी कैलोज की परत जम जाती है वो क्या परमानेंटली निष्क्रिय हो जाती है। जिम्नोस्पर्म एवं टेरिडोफाइट्स में जो चालनी नलिकाएं वो अनुपस्थित होती हैं, इनके स्थान पर क्या मिलेंगी, चालनी कोशिकाएं पाई जाती है। फिर बात आई इसका दूसरा जो पार्ट है वो कंपेनियन सेल, सहायक कोशिका, जो कि क्या है, इसके साइड में स्थित होती है और इसमें क्या है, न्यूक्लियस उपस्थित होता है, केंद्रक पाया जाता है। सह कोशिकाएं होती हैं वो चालनी नलिका व सह कोशिका एक ही विभज्योतक कोशिका होती है, उसके विभाजन से बनती है। अतः इनको हम सिस्टर सेल भी कहते हैं। ये दोनों अपने उद्गम, स्थिति व कार्य में एक दूसरे से क्या है, संबद्ध रहती है, जुड़ी रहती है। सह कोशिका व चालनी नलिका की सदस्य कोशिका के मध्य की भित्ति में अनेक छिद्र मिलते हैं, जिनके द्वारा दोनों के कोशिका द्रव्य परस्पर संपर्क में रहते हैं। कंपेनियन सेल का जो जीव द्रव्य है वो डेंस होगा, न्यूक्लियस बड़ा होता है और सेल वॉल पतली और सेलुलोज की बनी होती है। कंपेनियन सेल का जो न्यूक्लियस है वो जो मैच्योर सीव सेल होती है, जो केंद्रक विहीन होती है, कि जितने भी कार्य हैं उनको क्या है, नियंत्रित करता है। सह कोशिका के मृत होते ही परिपक्व चालनी कोशिका भी क्या हो जाती है, मृत। ये इस चीज़ को प्रूव करती है कि जो चालनी कोशिका है उसके कार्यों का नियंत्रण कौन कर रही है, कंपेनियन सेल कर रही है। सह कोशिका संलग्नित चालनी कोशिका में दाब प्रवणता बनाए रखती है, जिससे क्या है, संवहन में मदद मिलती है। जिम्नोस्पर्म और टेरिडोफाइट्स में कंपेनियन सेल नहीं मिलती, तो इनमें क्या है, कंपेनियन सेल की जगह एल्बुमिनस सेल पाई जाती है। अब बात करते हैं आगे हम इसके थर्ड कंपोनेंट पेरेन्काइमा के बारे में। ये पेरेन्काइमेटस सेल इससे अटैच रहती हैं। ये क्या है हमारे Phloem पेरेन्काइमा। बात कर रहे हैं Phloem पेरेन्काइमा का, ये जीवित कोशिकाओं से बना होता है और ये चालनी नलिकाओं के बीच बीच में उपस्थित होता है। Phloem मृदुतक में अनेक प्रकार के क्रिस्टल या श्लेष्मीय पदार्थ, टेनिन आदि पाए जाते हैं। प्रसुप्ति काल में ये क्या है, फूड स्टोरेज, स्टार्च और वसा का क्या करता है, स्टोरेज भी करता है। तरल खाद्य पदार्थों के संवहन में सहायक होता है। मोनोकोट जो प्लांट होते हैं उनके स्टेम में तथा कुछ डाइकोट जो प्लांट होते हैं जैसे रेनुनकुलस, उसके Phloem में क्या है, पेरेन्काइमा एब्सेंट होगा। मोनोकोट स्टेम में और डाइकोट में जैसे रेननकुलस। इसमें क्या है, ये एब्सेंट मिलेगा। कौन? Phloem में Phloem पैरेन्काइमा। अब इसका चौथा पार्ट Phloem फाइबर्स। जिस तरीके से जाइलम के चार कंपोनेंट में से तीन कंपोनेंट क्या थे, डेड थे और एक लिविंग था, उसी प्रकार क्या है, Phloem के चार कंपोनेंट में से ये जो तीनों कंपोनेंट हैं ये क्या है, लिविंग है, और जो चौथा है फाइबर ये क्या है, डेड है। Phloem फाइबर्स जनरली क्या है, स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर्स होते हैं, दृढ़ के तंतु होते हैं। ये लंबी दोनों सिरों पर नुकीली मृत कोशिकाओं के बने होते हैं। इनकी भित्ति मोटी व लिग्निफाइड होती है, जिस पर क्या है, सिंपल पिट पाए जाते हैं। ये स्क्लेरेन्काइमेटस होने के कारण पादप को क्या है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। दृढ़ होने के कारण ये रस्सी, चटाई, कागज व इनसे बनने वाली वस्तुओं को बनाने में काम आते हैं। जूट व जो सन है उससे क्या है, इसी तरीके के फाइबर्स मिलते हैं। Phloem में जो फाइबर्स हैं, इन फाइबर्स को हम क्या है, बास्ट फाइबर्स भी कहते हैं। कॉमर्शियली यही क्या है या इकोनॉमिकली ये क्या है, उपयोगी फाइबर्स होते हैं। <clears throat> तो मैं आशा करता हूँ आपको क्या है, ये Phloem की संरचना, इसके कंपोनेंट और इसके फंक्शन समझ में आए होंगे। नेक्स्ट चैप्टर में हम आगे टिश्यू के बारे में, टिश्यू सिस्टम पढ़ेंगे। धन्यवाद।